बोकारो के किडनी रोग से ग्रसित Radheshyam Munda किसानों के लिए नजीर बन गए हैं। मुंडा आज 20 एकड़ में सब्जियों की खेती कर लाखों रुपए कमा रहे हैं। सपनों के पंख ने उन्हें उड़ने से रोका नहीं। आज भी पटवन के लिए पानी की व्यवस्था नहीं है, फिर भी उन्होंने 50 लोगों को रोजगार देकर क्षेत्र के युवाओं का पलायन रोक दिया है। वे कहते हैं कि अगर सरकार से सहायता मिले तो 200 लोगों को रोजगार की गारंटी है, लेकिन आज तक उनके पास कोई अधिकारी नहीं पहुंचा, जिसका उन्हें मलाल भी है। उनसे बात की सहयोगी चुमन कुमार ने।
नमस्कार, आप देख रहे हैं बाइस्कोप और अभी मैं आया हूं जरीडीह प्रखंड के पारटांड़ में। मैं आपको एक ऐसे व्यक्ति से आज मिलाने वाला हूं, अभी मैं उनसे बात करूंगा, जिन्होंने मिसाल कायम किया है। उन्होंने मरीज होते हुए भी लगभग 20 एकड़ खेतों में हरी सब्जियों की खेती की है। राधेश्याम जी, बताइएगा किन किन सब्जियों की खेती की है हमको?
सर, बरसात में तो कद्दू लगाए थे सर, चालीस पैंतालीस क्विंटल प्रतिदिन निकलता था। पानी ज़्यादा दे देने की वजह से गल गया। अभी वर्तमान में बैगन लगाया हूँ मैं क्योंकि छः सात एकड़ में सर, और चना है, पत्ता गोभी है, ब्रोकली है, पालक है, यही सब लगाया हूँ मैं सर।
इन खेत इस, इस खेती करने में क्या क्या आपको कठिनाई होती है?
कठिनाई तो सर मेन कठिनाई है पानी का, बिजली नहीं है सर यहाँ। बिजली आ जाए और बिजली आ जाए, समरसेबल थोड़ा सरकार की तरफ से मेरे को सहारा मिल जाए। मेरे को सर पैसा नहीं चाहिए, मेरे को संसाधन चाहिए सर।
तो सरकार बहुत सारी योजनाएं निकाल के रखी है, बहुत सारी ये ब्लॉक स्तर पर ये सरकार के द्वारा किया गया है, उस उसका लाभ आपको नहीं मिलता है क्या?
नहीं सर, मेरे को जानकारी नहीं है सर, मैं कहाँ जाऊँ मैं लाभ पाने के लिए सर, मेरे को कुछ जानकारी नहीं है सर। और अभी तक से मैं अपने बदौलत, अपने बल, अपना क्षमता पर मैं किया हूँ सर, और मेरे पास में सर किसी प्रकार की सरकारी संसाधन नहीं मिला सर।
तो 20 एकड़ खेती करने के लिए आप कितने मजदूर लगाए हुए हैं?
अभी वर्तमान में सर पचास पचपन आदमी खट रहा है मेरे अंदर में, उनको मैं लगातार रोजगार दे रहा हूँ। और आने वाले समय में इरादा है कि इसको बढ़ा दूँ, कम से कम मैं दो सौ आदमी को अपने अंदर में खटाऊंगा। मेरे को भी संतुष्टि मिलती है सर, मेरे नज़र के सामने सब कमज़ोर कमज़ोर आदमी खटते हैं, उनको मैं देता हूँ वेतन सर, बहुत अच्छी लगती है सर।
आगे आपकी क्या योजना, क्या रणनीति है?
आगे रणनीति है सर यही कि मैं इतना सब्जी उगाऊं मैं जो बंगाल से, बिहार से, उड़ीसा से सब आता है सर, इसको कम से कम मैं रोक दूं मैं सर। अपना प्रदेश, अपना प्रदेश की मिट्टी बहुत अच्छी है सर। सरकार से मांग अभी फिलहाल में सर यही है कि मेरे को समरसेबल दो ठो दे दिया जाए, एक ठो आपको सौर ऊर्जा से चलने वाला समरसेबुल, एक ठो जो बिजली से चलता है उसको दे दिया जाए, एक ठो ट्रैक्टर मेरे को मिल जाए सर, तो मैं यहीं पर मैं करीब करीब सत्तर अस्सी एकड़ में मैं यहीं पर कर दूंगा। इतना सब्जी उगाऊंगा मैं सर कि हमारे राज्य की मुख्यमंत्री बाबू हेमंत सोरेन जी आएंगे सर, कहेंगे कि मुंडा जी वाह, उतना हिम्मत रखता हूं मैं सर।
तो ये थे Radheshyam Munda जी, जो कि इनके जज्बा को सलाम। इन्होंने जो इतने बड़े पैमाने पर खेती का उपजाऊ बनाने का, और ये सही कहा कि ये बंजर ज़मीन नहीं है, हर एक बंजर ज़मीन को इन्होंने सिंचाई करके इतना बड़ा प्रोजेक्ट खड़ा किया है। इसके लिए सबसे बड़ी बात है कि ये एक किडनी पेशेंट भी हैं, अपने भेलोर से इलाज करा करके आए और अपने बेटा और अपने कुछ स्टाफ के साथ मिल करके और ये प्रोजेक्ट चालू किया है। इनके जज्बे को सलाम। चुमन कुमार, बाइस्कोप, बोकारो।